Welcome friends, जो भी कार्यपालक सहायक परीक्षा पास कर चुके हैं वो परेशान है कि क्या होने वाला है आगे, कब ज्वाइनिंग होगी, है ना, केवाईसी कैसे होगा। तो उसको जानने से पहले हम लोगों का जो पहले नोटिफिकेशन आया था उसको आप देखिए, उसमें पैनल का जो निर्माण होगा वो कैसे होगा। ठीक, अभी तो रिजल्ट आया केवल। इस वीडियो को और सब वीडियो में हमने नहीं कहा कभी, लेकिन इस वीडियो को आप स्किप नहीं कीजिएगा, एक एक चीज़ को आप पॉइंट को ध्यान से सुनिए, आपको किस किस चीज़ की आवश्यकता होगी ये सारा आपको पहले कर लेना है। ठीक है, तो पहले तो पैनल का जो निर्माण होगा, जो पहले आया रिजल्ट, मेरिट लिस्ट तो अभी नहीं बना। तो देखिए, एमसीक्यू तथा टाइपिंग परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों का अंग्रेजी या हिंदी टाइपिंग में प्राप्तांक के अनुक्रम में मेधा सूची आधारित पैनल बनाई जाएगी, जो कि बना। ठीक है, हम लोगों का रिजल्ट इस तरह से आ चुका है तथा अभिनियोजन हेतु संधारित किया जाएगा। हिंदी टाइपिंग में प्राप्तांक के आधार पर वरीयता सूची तैयार की जाएगी। यानी अब उसके बाद पहले तो ये वाला चीज आ गया, एमसीक्यू और टाइपिंग के आधार पे हमारा रिजल्ट बन के आ गया। अब क्या है, हिंदी टाइपिंग में प्राप्तांक के आधार पे वरीयता सूची तैयार की जाएगी। तो अब ये वाला काम होना चाहिए। ठीक, फिर है नेक्स्ट, सेवा देने हेतु इन सूचीबद्ध अभ्यर्थियों को निगम के आउटसोर्सिंग एजेंसी से परस्पर स्वीकार्य एग्रीमेंट करना होगा। तो हो सकता है इसमें beltron जो है, यहाँ पे देखिए पहले ही ये चीज़ दिया गया है नोटिफिकेशन में, जो हम लोग फॉर्म भरने के टाइम में ये वाला नोटिफिकेशन किए थे ना डाउनलोड एक छः दो हज़ार तेईस वाला, ठीक है, जिसमें हमारा डेट दिया गया था एग्जाम का, रिजल्ट का, ये सब, तो उसी में ये चीज़ दिया गया है। ठीक है, तो उसमें क्या है, हो सकता है कि ये उर्मिला इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड से आपको जो है ये कराए, या यह नहीं भी हो सकता है। ठीक है, हो सकता है हमारा जो है डायरेक्ट ज्वाइनिंग लेटर beltron खुद दे दे। ठीक, तो इसके विषय में तो अभी हम कंफर्म खुद भी नहीं बता सकते हैं, ना beltron जो है कहीं कुछ ऐसा बता रही है। ठीक है, लेकिन नोटिफिकेशन में ऐसा दिया हुआ है। चलिए नेक्स्ट जाते हैं पॉइंट पे। एकरारनामे की व्यवस्था अभ्यर्थियों के beltron या अधियाची विभागों में नियुक्ति का आधार नहीं होगा। ये तो सही है, जो कॉन्ट्रेक्चुअल है वो कॉन्ट्रैक्ट पे ही रहता है। ये कर्मी पूरी तरह सेवा प्रदाता के माध्यम से संविदा पे प्रतिनियुक्त होंगे। ठीक है, अब आगे है, चयन के पश्चात विभिन्न विभागों या कार्यालयों से प्राप्त अधियाचना के विरुद्ध संपूर्ण बिहार राज्य के किसी भी जिले में अभिनियोजन किया जा सकता है। मतलब जब हमारा ये हो गया, रिजल्ट आ गया, तो अब क्या है, विभिन्न विभागों से अधियाचना आएगी कि हमें इतना लड़का चाहिए, हमें इतना स्टूडेंट चाहिए, हमें इतना कार्यपालक सहायक चाहिए। ठीक, उसके लिए जो है हम लोगों का नियोजन किसी भी जिले में किया जा सकता है पूरे बिहार में।
नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या है, यह प्रतिनियुक्ति योगदान स्वीकृति की तिथि से एक वर्ष के लिए मान्य होगी। मतलब पहले एक वर्ष के लिए ही होगा। यदि अधिशासी विभाग या कार्यालय द्वारा कोई विपरीत तथ्यात्मक टिप्पणी प्राप्त नहीं होती है तो सेवा स्वतः नवीकरण हो जाएगा तथा यह व्यवस्था 60 वर्ष की आयु होने तक लागू हो जाएगी। मतलब आप यदि एक वर्ष या हम यदि एक वर्ष अच्छे से काम कर लेते हैं तो हमारी नौकरी आगे 60 वर्ष तक के लिए हो जाएगी, ठीक। बाकी आरक्षण का जो है यहाँ पे पालन किया जाएगा, ठीक है। जाति के आधार पर आरक्षण का लाभ उन्हीं को मिलेगा जिनका अस्थायी निवास बिहार राज्य में है। यदि बिहार से बाहर के कोई कैंडिडेट यहाँ अप्लाई किए होंगे तो वो जनरल कैटेगरी में आएंगे, ठीक है। बिहार राज्य के बाहर के निवासी को आरक्षण का लाभ दे नहीं होगा। आवेदन में दिया गया अस्थायी पता ही आरक्षण के लिए अस्थायी निवास अनुमान्य होगा। पिछड़ी जाति एवं अत्यंत पिछड़ी जाति, जो बीसी और ईबीसी कहते हैं, या बीसी वन ये हो गया अत्यंत पिछड़ी जाति, और जो पिछड़ी जाति होता है उसको बीसी टू कहते हैं, के उम्मीदवारों को क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र, जिसको हम लोग नॉन क्रीमी लेयर कहते हैं, वो बनाना पड़ेगा। मतलब पहले आप अपने जो है अंचल कार्यालय में वहाँ पर ऑनलाइन आवेदन भी होता है, ठीक है, वहाँ पर आपको करना पड़ेगा जाति निवास आय अप्लाई करना पड़ेगा, जो बीसी ईबीसी में आते हैं। उसके बाद आप उसी आधार पर नॉन क्रीमी लेयर के लिए अप्लाई करते हैं, ठीक है। जो अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवार हैं, मतलब S C S T category के, उनको जाति प्रमाण पत्र केवल देना होगा और अस्थायी निवास का मतलब निवास प्रमाण पत्र देना होगा, ठीक है। इसी के आधार पे यहाँ देखिए उपरोक्त तथ्यों के आलोक में अनुरोध है कि कार्यपालक सहायकों के लिए दिनांक पाँच सात तेईस को होने वाली दक्षता परीक्षा के लिए bpsm जो है उपरोक्त पर सहमति दे, है ना। इसके लिए पहले ही चिट्ठी जारी हो चुका है। इस पर bpsm जो है सहमति दी है, तभी हम लोगों का जो है आगे एग्जाम हो चुका है, ठीक। अब आते हैं जो हमें कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट तैयार करके रखना चाहिए, जो हमें ये अनडिप्लॉयड यानी जो जॉब नहीं किए हैं पहले से, जॉब पे नहीं है, जो अभी रिजल्ट एग्जाम जो पास किए हैं, उनके लिए जो केवाईसी करने के लिए कह रहे हैं, सबको अभी कह रहे हैं केवाईसी में क्या होगा, तो वहाँ पे उनको क्या ध्यान देना है वो देखिए। सबसे पहले यहाँ पे beltron की वेबसाइट पे हमारा लिंक आएगा, ठीक। अभी ये सब काम नहीं करना है, जब लिंक आएगा या ऐसी कोई नोटिस आएगी तो आपको वीडियो बनाकर हम बताएंगे। ये नोटिस आने से पहले की बात है, ठीक है। यहाँ पर एक पेज होता है इस तरह से अनडिप्लॉयड कैंडिडेट का। यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमें ज़रूरत किस किस चीज़ों की होगी, आपको ये चीज़ समझना चाहिए। क्या है लिखा देखिए, enter the name of the candidate as per Aadhaar and this name should be matched with exam registration detail.
मतलब सबसे पहली बात आपको जो ध्यान देने वाली है कि आधार कार्ड में वही नाम होना चाहिए आपका जो आपने फॉर्म फिलअप करने में किया था। आप जो फॉर्म भरे हैं, आप जो एग्जाम पास किए हैं, आपका वहाँ जो नाम है वही आधार कार्ड में होना चाहिए, ठीक है। यदि आपने फॉर्म भरने में नाम गलत दे दिया है तो आपको उसके लिए फिर जो है कोई एफिडेविट कराना पड़ेगा, ठीक है। या beltron कार्यालय का जो टोल फ्री नंबर है उस पर बात कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएगा, जो है पूरी जो डिटेल है वो मिल जाएगी, ठीक है। तो आपको एक नंबर पॉइंट ध्यान देना है जो यहाँ तीन नंबर में लिखा क्या, तो आधार कार्ड में जो नाम है आपका वो आपका एग्जाम फॉर्म वाला में होना चाहिए, ठीक। यदि आपका आधार कार्ड में नाम गलत है तो आप अपना नाम सुधरवा लीजिए। दूसरा, enter the date of birth as per Aadhaar and this date of birth should match with candidate exam registration detail. मतलब आपका डेट ऑफ बर्थ जो आधार कार्ड में है वही फॉर्म भरने वाले में भी होना चाहिए, ठीक है। तो आपने जो फॉर्म भरा उसमें जो डेट ऑफ बर्थ दिए हैं वही सेम डेट ऑफ बर्थ आपका आधार कार्ड में भी होना चाहिए, ठीक, तभी आपका आगे केवाईसी हो पाएगा। यदि आपका डेट ऑफ बर्थ गलत है आधार कार्ड में और आपने जो फॉर्म भरा वही आपके मैट्रिक में भी है डेट ऑफ बर्थ, तो आप उस अनुसार से आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ सुधार कर लीजिए, ठीक। डेट ऑफ बर्थ सुधार करना या नाम सुधार करने के लिए आपको ब्लॉक में भी जो है इसका ऑफिस होता है आधार कार्ड आधार सेंटर का, या मार्केट में भी होता है, या पोस्ट ऑफिस में भी, बैंक में भी, कहीं पे जा कर के आप इसको सुधरवा सकते हैं। Enter the Aadhaar number of the candidate, उसके बाद आपको आधार नंबर देना है, ठीक। Enter the mobile number and this mobile number will be used for further communication. आप वही मोबाइल नंबर दीजिए जो आप ऑन रखते हैं, ठीक है। और देखिए यहाँ पे आधार ओटीपी भी आता है, यानी आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ होना चाहिए। यदि आप नहीं जुड़ा हुआ है तो अभी हमने बताया आप पोस्ट ऑफिस में या ब्लॉक में या बैंक में आपके नज़दीक यदि कोई ब्रांच है वहाँ पर पता करिए, वहाँ पे भी आधार का काम होता है, तो वहाँ पे आप मोबाइल नंबर जुड़वा सकते हैं, ठीक है। फिर है enter the registration number which is provided at the time of exam registration, तो उसके बाद एग्जाम रजिस्ट्रेशन वाला देना है, वहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए गेट आधार ओटीपी, ओटीपी आएगा आपको, आपका आधार में मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ होना चाहिए। अब कहता है in case user gets the error message Aadhaar link down, यदि ऐसा मैसेज आएगा तो कहता है आप पेज को रिफ्रेश कीजिए और फिर से उस फॉर्म को भरिए। In case candidate name does not match with Aadhaar and exam registration name, then system will throw an error message Aadhaar does not, Aadhaar name does not match with entered KYC detail. मतलब केवाईसी डिटेल में आपका नाम जो है मैच नहीं कर रहा है, इसलिए हमने पहले कहा कि आपका आधार कार्ड में जो नाम है वही आपके फॉर्म में भी होना चाहिए, ठीक है, आपने जो फॉर्म भरा था।
तो ये सब चीज़ आप मिलाकर पहले से रख लीजिए। देखिए दूसरा क्या है, in case candidate date of birth does not match with Aadhaar and exam registration date of birth, then system will throw an message Aadhaar date of birth does not match with enter के बर्थ। ये सब एरर आने से पहले आप क्यों ना सुधार कर लीजिए, ठीक है। तो डेट ऑफ बर्थ आपका जो आधार कार्ड में है वही आपका फॉर्म में भी होगा, या फॉर्म में जो है वही आपका आधार कार्ड में होना चाहिए, ठीक है। In case any candidate already registered himself या herself through previously opened KYC process, then system will throw, यदि पहले से कोई कर दिए होंगे तो यहाँ पे बताएगा ऑलरेडी कंप्लीटेड, ठीक है। फिर हो गया आपका आधार का काम यहाँ से, ठीक। अब आगे देखिए, और यदि आधार का ही प्रॉब्लम होगा तो आधार लिंक डाउन आएगा, ठीक है। तो चलिए, तो आधार के वेबसाइट में कोई एरर होगा तो। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्या है। In the landing page, system will show the candidate name, candidate ID, roll number, email ID and contact number. ये सब चीज़ हम लोगों को दिखाएगा। Initially for newly exam pass candidate, जैसे हम लोग नया पास किए हुए कैंडिडेट हैं तो रोल नंबर और कैंडिडेट आईडी हम लोगों का सेम होगा, ठीक है। In case of user wants to update the email ID, बहुत कोई कमेंट किए थे पहले या पूछे भी थे कि ईमेल आईडी हमारा गलत हो गया है, तो उनको यहाँ पर ऑप्शन होगा, यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, ईमेल आईडी को अपडेट कर सकते हैं। User wants to update the email ID, same can be done in the header page, ठीक है। वहाँ पे आपको ईमेल आईडी अपडेट करने का ऑप्शन मिलेगा। Contact number will be fetched from login page mobile number, वहाँ जो मोबाइल नंबर देंगे वो मोबाइल नंबर खुद से यहाँ आ जाएगा। अब देखिए ऑफिशियल पेज में यहाँ पे क्या आएगा, candidate ID will show the roll number, roll number candidate ID वहाँ पे दिखाएगा। Prefix needs to be chosen from the drop down, candidate name will be prefilled based on the candidate data, वहाँ से हमारा नाम पहले आ जाएगा। Mode of employment prefilled as contract employ, वहाँ से पहले से ही फिलअप रहेगा contract employ. Email ID is as email ID is same as header email ID, email ID पहले से रहेगा वहाँ पे, यदि आप अपडेट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। Job title will be prefilled with job details based on the candidate data, ठीक है, यानी जॉब टाइटल भी हमारा वहाँ पे पहले से प्रीफिल्ड रहेगा। ये तो पहले से जो प्रीफिल्ड है उसमें आपको कुछ नहीं करना है, खाली चेक कर लेना है सही है या नहीं, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, तो यहाँ पे हम लोग अनडिप्लॉयड होंगे, है ना। Joining date will be disabled, ये तो डिसेबल्ड होगा क्योंकि ज्वाइनिंग हमारा हुआ नहीं है अभी। तो यहाँ पर देखिए दिखाएगा candidate name, candidate ID, roll number, ये दोनों हमारा सेम ही रहेगा। ईमेल आईडी में यहाँ देखिए अपडेट का आपको यहाँ पे लिंक मिल रहा है, ठीक है। कॉन्टैक्ट नंबर है, यहाँ पे हमें करना होगा, ये तो जब हम करेंगे तभी आपको करके दिखाएंगे। कैंडिडेट आईडी है, प्रीफिक्स में वही मिस्टर मिस ऐसा रहता है। Name, employment, email ID, job title, है ना, पोजीशन, एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, ये है। अब यहाँ पर देखिए पर्सनल डिटेल में क्या होता है, यहाँ पे जेंडर डिस्प्ले होगा, वहाँ पे मैरिटल स्टेटस आपको लिखना होगा, वहाँ पे मैरिड है या अनमैरिड। नेशनलिटी डिस्प्ले यानी दिखाएगा। फादर या हस्बैंड नेम आपको लिखना होगा, मदर्स नेम लिखना होगा, रिलीजन यानी हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये आपको लिखना होगा।
लैंग्वेज नॉन प्राइमरी लैंग्वेज ये आपको लिखना होगा, जैसे हिंदी, इंग्लिश, इस तरह से। ब्लड ग्रुप आपको देना होगा, डेट ऑफ बर्थ देना होगा, दिखाएगा वहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, है ना। एज आपका डिस्प्ले हो जाएगा खुद से वहाँ पर डेट ऑफ बर्थ के अनुसार। आधार नंबर आपको वहाँ पे दिखाएगा क्योंकि हमने पहले ही दे दिया। पैन नंबर आपको खुद से देना पड़ेगा। अब आते हैं रिजर्वेशन कैटेगरी में, ठीक है। तो रिजर्वेशन किस जो जनरल छोड़ के, अब जनरल में भी अभी जो बनता है ई डब्ल्यू एस, तो वो आप बनवा लीजिए, है ना। जो B C E B C में आते हैं उनको नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट बना लेना है, ठीक। और जो S C S T category में आते हैं उनको जाति प्रमाण पत्र बना लेना है और साथ साथ निवास प्रमाण पत्र भी बना लेना है। रिजर्वेशन कैटेगरी में आपको वहाँ पे अपना वो फिलअप करना पड़ेगा, ठीक है। ई डब्ल्यू एस में जो आते हैं ई डब्ल्यू एस देना पड़ेगा उनको सर्टिफिकेट, ठीक है। रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट यानी निवास प्रमाण पत्र लगेगा, ठीक ना। और कोई फ्रीडम फाइटर से आते हैं तो उनका सर्टिफिकेट लगेगा। इस तरह से देखिए यहाँ पे नेक्स्ट पेज में दिखा रहा है gender, marital status, nationality, father's name, mother's name, है ना, रिलीजन, यहाँ पे लैंग्वेज है। ये जब फॉर्म भरने के लिए हम लोगों के लिए आ जाएगा तब हम आपको फिर से इसको करके बताएंगे, ठीक है। यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर भी लगता है, डेट लगता है और फिर आपको इसको पीडीएफ जो है उसका अपलोड भी करना पड़ेगा। निवास प्रमाण पत्र भी लगता है, ठीक है। अब आगे देखिए एड्रेस आपको लगेगा, है ना। इमरजेंसी डिटेल में आपको घर के किसी मेंबर का यहाँ पे नंबर लगाना पड़ेगा, ठीक है, नंबर ईमेल आईडी देना होगा। डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट जिनका हो, फिजिकली हैंडीकैप्ड जो है उनको भी अपना सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना होता है। मतलब ये सब सर्टिफिकेट आप बनाकर रख लीजिए, ठीक है। बाकी क्या है देखिए अंतिम में प्लेसमेंट प्रेफरेंस जो होता है यहाँ पर, उसमें दिया है आपको preference are required for placement, मतलब हम जो जिला चाहते हैं हमें इस जिला में पोस्टिंग हो, तो candidate needs to select the place of posting as per his और हर प्रेफरेंस। टोटल पांच ऑप्शन होगा, total five options are provided for preference. कम से कम एक ऑप्शन आपको वहां पे चूज करना है, at least one place of preference needs to be provided by candidate mandatorily, ठीक है। एक कम से कम आप चॉइस कीजिए, बाकी यदि आप नहीं चॉइस करना चाहते हैं तो वहां पर आप एनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिए। Candidate can select five district, पांचों सेलेक्ट कर सकते हैं आप, और या नहीं तो आप वहां पे क्या सेलेक्ट कर सकते हैं, एनी डिस्ट्रिक्ट। तो आपको क्या होगा, कहीं पे भी बिहार में किसी भी जिला में दे दिया जाएगा। या आप पांचों में प्रेफरेंस, पहले हमें ये जिला चाहिए फिर ये जिला चाहिए, तो पांचों जिला में आप अपना यहाँ पे देखिए first preference, second, third, fourth, fifth, है ना। तो ये अड़तीस जिला का यहाँ पे नाम रहेगा और एक ऑप्शन क्या होगा, एनी वाला, है ना, एनी डिस्ट्रिक्ट। तो एनी डिस्ट्रिक्ट कर दीजिएगा तो आपको किसी भी जिला में दे दिया जाएगा, ठीक। तो यही होता है क्या, केवाईसी, ठीक है।
अब बाकी देखिए Pankaj Kumar ji हैं नालंदा से, जिन्होंने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको जो भी सूचना होगी मिलती रहेगी, है ना। इन्होंने ही जानकारी दी है कि बहुत जल्दी जो है यहाँ पर, ये पंकज जी हैं जो नालंदा से हैं, ठीक है। इन्होंने बताया कि बहुत जल्दी जो है केवाईसी शुरू होने वाला है। ये ऑफिस भी गए हुए थे, इन्होंने हमें फ़ोटो भी भेजा, bpsm कार्यालय भी वहाँ पर गए हुए थे, ये बिहार सचिवालय का, है ना। तो ये पहले से भी काम कर रहे हैं इस क्षेत्र में, पहले से ये भी पास हैं। इस बार इन्होंने भी जो है एग्ज़ाम पास किया हुआ है कार्यपालक सहायक के लिए। तो ये गए थे कार्यालय, जिसमें बताया गया बहुत जल्दी जो है क्या होने वाला है, केवाईसी होने वाला है, ठीक है। तो इनके द्वारा ही हमें जानकारी मिली है। आपको जो व्हाट्सएप ग्रुप है या इनका जो नंबर है आपको इसमें मिल जाएगा, यहाँ से आप कोई भी अपडेट है वो आपको मिलता रहेगा, ठीक है। बाकी क्या है, आपको टेलीग्राम हमारा चैनल है, वहाँ पे भी आपको कोई अपडेट होता है तो वीडियो बनाकर या पीडीएफ होगा तो वहाँ आपको मिलता रहेगा। अभी आपको beltron की वेबसाइट पे कुछ नहीं करना है, अभी आपको beltron की वेबसाइट पे ये वाले पेज पे जाके अभी कुछ नहीं करना है, ये ध्यान देना है। जितना हमने केवल कहा कि सर्टिफिकेट उतना आपको अपना रखना है। देखिए फॉर्म में हमने जो भरा था वो सब सर्टिफिकेट होना चाहिए। जैसे कोई मान लीजिए मैट्रिक पास किए तो मैट्रिक का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, मैट्रिक मार्कशीट होना चाहिए, मैट्रिक का जो है सर्टिफिकेट होता है जो वो होना चाहिए। यदि आप इंटर पास किए हैं तो मैट्रिक के बाद इंटर का भी लगेगा, है ना, तो इंटर का मार्कशीट होना चाहिए, इंटर का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक। ग्रेजुएशन का यदि डालना है तो ग्रेजुएशन का भी रख लीजिए, ठीक है। कोई बीसीए किए हैं तो बीसीए वाला रखिए, कंप्यूटर कोर्स का सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये सब आप तब का रखिए जब आप जो है, जैसे कोई जिला में जब आप फॉर्म भरे थे उस टाइम में आपको वो सब डॉक्यूमेंट होना चाहिए, जिसके आधार पे आप तभी फॉर्म भरे थे वो सब सर्टिफिकेट तभी का होना चाहिए। बाद बाकी आप बाद में पास किए हैं तो बाद वाला भी लगा सकते हैं। लेकिन जब आपने अपने ज़िले में कार्यपालक सहायक का फॉर्म फिलअप किया था तभी जो जो सर्टिफिकेट उसमें चाहिए होना था, सर्टिफिकेट आपको उस टाइम का चाहिए, ठीक। बाकी क्या है देखिए, जाति, निवास, आय, ये सब आपको करंट होना चाहिए, ठीक है। और जो नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट है वो भी करंट होना चाहिए। नॉन क्रीमी लेयर किनका बनेगा, जो बीसी ईबीसी कैटेगरी से आते हैं, ठीक है। और एस सी एस टी जो जो आते हैं उनका जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र लगने वाला है, ठीक। और जो जनरल से आते हैं उनका तो कोई सर्टिफिकेट नहीं लगेगा, लेकिन निवास प्रमाण पत्र उनको बनाना होगा। और जो जनरल कैटेगरी से आते हैं, यदि वो ई डब्ल्यू एस में आते होंगे तो उनको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट और जो रेसिडेंशियल यानी निवास प्रमाण पत्र है वो बनाना होगा, ठीक है। तो ये सब बना लीजिए। बाकी फिर भी कोई दिक्कत होती है तो टाइम मिलेगा, ये जब हमें केवाईसी के लिए लिंक देगा उसमें हमें टाइम दिया जाएगा, तो फिर आपको वीडियो बनाकर हम फिर से बता देंगे। फिर भी कोई दिक्कत है तो आप जो है ये जो कमेंट कीजिए, कमेंट में आप वहाँ पर मैसेज दीजिए, फिर हम आपको वीडियो बनाकर बताएंगे, ठीक है। धैर्य रखिए, बहुत जल्दी कुछ अच्छा होने वाला है। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.